नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Filmy Vani पर। दोस्तों, आज का हमारा ये वीडियो तीन बड़ी खबरों को कंपाइल करके बनाया गया है, जहां पर हम सबसे पहले बात करेंगे फिल्म Adipurush की, इसके बाद चर्चा करेंगे दंगल फिल्म Director Nitesh Tiwari की much awaited historical drama film Ramayana और उसकी कास्टिंग की, एंड लास्टली बात करेंगे S S Rajamouli की S S M B twenty nine की। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो के साथ बने रहें। Ramayana हमारा इतिहास, हमारे देश का सबसे बड़ा महाकाव्य। दोस्तों, करोड़ों देशवासियों की दशकों से इच्छा थी कि हमारे Ramayana पर एक भव्य फिल्म बने जो देश विदेश में देखी और पसंद की जाए, ताकि हमारे देश के इतिहास, कल्चर और संस्कृति के बारे में देश के युवा से लेकर देश विदेश को बेहतर तरीके से पता चल पाए। लेकिन ये सब्जेक्ट इतना बड़ा और भव्य रहा है कि इसमें हाथ डालने से मेकर्स बचते रहे हैं। इसमें रामानंद सागर जी की Ramayana ने जो एक माइलस्टोन तय किया है, उसे अभी तक ना कोई टीवी सीरीज और ना ही कोई फिल्म उसकी लेगेसी को मैच कर पाई है। दोस्तों, जिस समय Ramayana सीरियल टेलीकास्ट होता था उस समय सड़कों पर सन्नाटा पसर जाता था, लोग अपना सब कुछ छोड़कर Ramayana देखते थे और इसकी पॉपुलैरिटी इतनी थी कि फिर नॉर्थ क्या साउथ क्या, हर धर्म और हर जगह के लोगों ने इस सीरियल को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया। तभी से हमारे सभी के मन में था कि Ramayana पर एक फुल फ्लेज्ड फिल्म देखने को मिले और फाइनली आज से कुछ ही दिनों के बाद ये सपना Adipurush के रूप में पूरा होने वाला है। दोस्तों, Adipurush पिछले कई समय की सबसे मच अवेटेड फिल्म रही है, जहां पर Prabhas भगवान राम के रोल में, कृति सेनन माता सीता के रोल में, सैफ अली खान रावण के रोल में और सनी सिंह लक्ष्मण भगवान के रोल में नजर आने वाले हैं। लोगों की इंक्लूडिंग मेरी भी ऐसी एक्सपेक्टेशन थी कि ये फिल्म बाहुबली टाइप का थिएटर एक्सपीरियंस देगी, लेकिन जब इस फिल्म का टीजर रिलीज हुआ तो मानो इस टीजर ने सभी की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। दोस्तों, इस टीजर को देखकर एक काइंड ऑफ एनिमेशन और कार्टूनिश टच फील हुआ और मानो इस फिल्म से जो उम्मीदें थी वो एक्सपेक्टेशन लगभग सब खत्म सी हो गई। लेकिन फिल्म के ट्रेलर को देखकर अगेन फिल्म ने इम्प्रेस किया, या यूं कहें कि टीजर से जो एक डर बैठ गया था वो थोड़ा कम हुआ। फिल्म के गाने, ट्रेलर टू और बीजीएम वगैरह ने अगेन एक प्रॉमिस डिलीवर किया है कि डेफिनेटली ये फिल्म कुछ ना कुछ स्पेशल तो फील कराने वाली है। क्योंकि ये फिल्म IMAX थ्री डी एक्सपीरियंस के साथ आ रही है, इसलिए शायद ऐसा होगा कि मेकर्स के विजन को, उन्होंने फिल्म के स्टैंडर्ड को क्या सेट किया है उससे हम अपनी मोबाइल और कंप्यूटर स्क्रीन से उतना अच्छे से आंक नहीं सकते, इसलिए फिल्म का असली एक्सपीरियंस थिएटर में ही आने वाला है। मगर ये जो भी ट्रेलर वगैरह आए हैं उनसे मेरी एक्सपेक्टेशन फिर से उसी स्तर पर पहुंच चुकी है जो इसके अनाउंसमेंट के समय पर थी। खासकर ट्रेलर टू में जब रावण माता सीता का हरण बिना उन्हें टच किए हुए करता है तो यहाँ देखने को मिलता है कि डायरेक्टर ओम राउत अपने क्राफ्ट को लेकर कितना सीरियस हैं। दोस्तों, तानाजी से डेफिनेटली डायरेक्टर ओम राउत को लेकर एक हाइप बढ़ी थी। Adipurush के टीजर से ये हाइप कम जरूर हुई, लेकिन जैसे जैसे ये फिल्म अपनी रिलीज की ओर आगे बढ़ती जा रही है, हम वैसे वैसे टीजर की उन गलतियों को भूलते जा रहे हैं। वो सारी गलतियां माफ और अब Adipurush का फुल्ली वेलकम है। अब देखना ये फिल्म बॉक्स ऑफिस फिगर के मामले में एक अलग ही पैरामीटर सेट करेगी। डेफिनेटली इस फिल्म से Prabhas का एक तगड़ा कमबैक हो सकता है। आप इस फिल्म के लिए कितना ज़्यादा एक्साइटेड हैं, आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। खैर बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। और दोस्तों ये भी Ramayana पर ही बेस्ड है। जैसा कि आपको मालूम ही होगा कि Dangal fame director Nitesh Tiwari Ramayana पर अपना एक अलग वर्जन लेकर आ रहे हैं। डायरेक्टर ओम राउत की Adipurush और नितेश तिवारी की Ramayana का जो एक मेजर डिफरेंस समझा जा सकता है वो ये है कि ओम राउत की Adipurush जो होने वाली है वो पैन इंडिया और as well as global market को विजुअल ट्रीट देने का काम करेगी। वहीं नितेश तिवारी की Ramayana से ये उम्मीद लगाई जा सकती है कि इनकी Ramayana रामानंद सागर जी की तरह ही इमोशन प्रकट करेगी। यहाँ पर डिवोशनल फीलिंग ज़्यादा होगी और Ramayana एज अ क्राफ्ट की तरफ झुकाव होगा। दोस्तों Adipurush में भी भक्ति भाव हैं और डेफिनेटली ट्रेलर वगैरह से दिख भी रहे हैं, मगर मुझे यहाँ पर कमर्शियल एलिमेंट कुछ ज़्यादा नजर आ रहे हैं। लेकिन नितेश तिवारी की Ramayana पूरी तरह से बाहुबली टाइप होगी, जहां पर आपको ग्रैंड सेट्स और ह्यूज लुक देखने को मिलेंगे। यहां भगवान राम के रोल के लिए रणबीर कपूर को, माता सीता के रोल में Alia Bhatt और रावण के रोल के लिए रॉकिंग स्टार यश को अप्रोच किया गया है। Yash as a Ravan definitely मेरे हिसाब से टॉप सिलेक्शन है, टेन आउट ऑफ टेन, क्योंकि यश का जो फेस और उनकी जो कद काठी है उनके हिसाब से रावण के रोल में परफेक्टली जचेंगे। वहीं भगवान राम के रोल के लिए रणबीर कपूर एक फेयर चॉइस हो सकते हैं। दोस्तों भगवान राम का किरदार निभाने वाले एक्टर के लिए जरूरी है कि उसके चेहरे पर एक तेज हो और उसकी स्माइल में एक डिवाइन टच हो। एंड I guess कि रणबीर कपूर के चेहरे पर वो सब कुछ दिख रहा है, मगर डेफिनेटली इनसे बेहतर भी चॉइस अवेलेबल थी। इसके अलावा बात करें माता सीता के रोल के लिए तो डेफिनेटली Alia Bhatt मेरी चॉइस में बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि काजल अग्रवाल इस रोल के लिए one of the best selection हो सकती है। खैर रिपोर्ट्स की माने तो रणबीर कपूर और Alia Bhatt को इस फिल्म में कास्ट कर लिया गया है। वहीं यश अपने कैरेक्टर को लेकर अभी डिस्कशन में है। खैर नेक्स्ट बात करते हैं अगली अपडेट की। दोस्तों महाभारत और Ramayana ये हमारे देश के सबसे बड़े महाकाव्य हैं। स्टिल अभी तक इन दोनों महाकाव्य का सिनेमा फील्ड में एक माइलस्टोन टच करना बाकी है। अगर कोई दूसरा देश होता तो डेफिनेटली अपने महाकाव्य पर सौ से अधिक फिल्में बना चुका होता, मगर हमारे देश में एक भी सॉलिड फिल्म ना तो Ramayana पर बन पाई है और ना ही महाभारत पर। हालांकि बी आर चोपड़ा की महाभारत और रामानंद सागर जी की Ramayana ने टेलीविजन फील्ड में एक बेंचमार्क जरूर सेट किया है, यानी कि मेन स्ट्रीम सिनेमा के पास अभी पूरे अवसर हैं कि वे Ramayana और महाभारत पर फिल्म बनाकर इतिहास के पन्नों में अपना नाम दर्ज करवा सकते हैं। अभी Ramayana पर तो भव्य फिल्में तो बन रही हैं, लेकिन महाभारत के लिए ऐसा कहा जा रहा है कि डायरेक्टर S S Rajamouli का ये ड्रीम प्रोजेक्ट है और इस समय इस फिल्म पर इनके पिता के वी विजयेंद्र प्रसाद काम कर रहे हैं।
खैर देखते हैं कि ये फिल्म कब तक फ्लोर पर जाएगी। वैसे इस समय director S S Rajamouli Mahesh Babu के साथ S S M B twenty nine film की शूटिंग में व्यस्त हैं। इसके बाद ही महाभारत पर काम हो सकता है। खैर बात करते हैं S S M B twenty nine की। दोस्तों इस समय इस फिल्म की कास्टिंग पर काम चल रहा है। महेश बाबू स्टारर इस फिल्म में अलग अलग इंडस्ट्री इंक्लूडिंग हॉलीवुड स्टार्स को इस फिल्म में कास्ट किया जा रहा है। ये एक इंडियाना जोन्स की तरह फिल्म होगी और फिल्म का नायक देश भ्रमण करता हुआ नजर आएगा। अभी लेटेस्ट रिपोर्ट की माने तो इस फिल्म में महेश बाबू के अपोजिट मेन विलन के रोल के लिए आमिर खान को अप्रोच किया गया है। आमिर खान एक ऐसे एक्टर हैं जो पॉजिटिव नेगेटिव से परे सिर्फ स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर पर ही काम करते हैं। लाल सिंह चड्ढा के फ्लॉप होने के बाद आमिर खान इस समय ब्रेक पर हैं। वे राजामौली के साथ डिस्कशन में हैं। अब देखते हैं आमिर खान इस रोल के लिए हामी भरते हैं या नहीं। अगर आमिर खान इस फिल्म के लिए तैयार हो जाते हैं तो डेफिनेटली आपको ग्लोबल लेवल पर महेश बाबू वर्सेस आमिर खान देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये रहा आज का हमारा एक स्पेशल वीडियो। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ नेक्स्ट अब आप किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।